Hello friends, welcome to back my channel. मैं हूँ सोनाली। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आप सब बहुत लोग मुझे कमेंट्स किए हो कि दीदी आप कौन सा प्रोडक्ट से makeup video बनाते हो, आपके पास कौन कौन सा प्रोडक्ट है एंड आपने कौन सा ब्रश यूज़ करते हो। तो मैं आज आप लोगों के लिए कौन सा प्रोडक्ट से makeup video बनाती हूँ, कौन सा ब्रश पैलेट यूज़ करती हूँ, मैं सब आज आप लोगों को बताऊंगी। तो उसके लिए आप लोगों को पूरा लास्ट तक रहना पड़ेगा, कोई भी बीच में makeup video छोड़ के मत जाना, पूरा एंड तक रहना एंड कमेंट्स पर बताना कि मेरा makeup video आप लोगों को कैसा लगता है। तो आज मैं party mekup look create करूंगी, तो मेरा लास्ट लुक कैसा रहता है वो भी आप लोग लास्ट तक देखना। एंड जो जो मेरे चैनल को subscribe नहीं किया प्लीज़ मेरे चैनल को जाके subscribe कर दो। तो ज़्यादा बात ना करके चलिए makeup को शुरू करते हैं।
Makeup करने का सबसे पहले क्लींजिंग कर लेना बहुत ज़रूरी होता है, जो कि मैंने पहले से कर लिया थी। उसके बाद मैंने बायोटेक का बायोहनी टोनर यूज़ कर रही हूँ। ये ऑल स्किन टाइप टोनर है और ये बहुत अच्छा है। और टोनर यूज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इससे हम लोग को ओपन पोर्स जो होता है वो कम हो जाता है और स्किन को टाइट करते हैं। तो मैंने बहुत अच्छे से फेस पर और गला पर लगा लिए थे। उसके बाद मैंने बायोटेक का कोकोनट मॉइस्चराइजर यूज़ कर रही हूँ। ये मॉइस्चराइजर बहुत अच्छा है, इससे ना डीपली मॉइस्चराइजर भी हो जाता है और फेस को डिहाइड्रेट भी कर देते हैं। और वैसे मुझे बायोटेक का प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगता है, चाहेंगे तो आप लोग भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा है। तो मैंने बहुत अच्छे से फेस पर गला पर लगा लिए, देखिए। और मुझे बायोटेक का कोकोनट मॉइस्चराइजर बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद आप लोग बहुत लोग बोल रहे थे कौन सा ब्रश पैलेट यूज़ करते हो, तो मैं पीसीए का ब्रश पैलेट यूज़ करता रहा, मैं नायका से ऑर्डर किए थे और इससे आप लोगों को सब ब्रश मिल जाएगा और बहुत अच्छा भी है। उसके बाद मैंने मिस केयर का ब्राउन कलर का जेल लाइनर लेकर आईब्रो को फिल कर रही हूँ। तो थोड़ा सा टाइम लगेगा आईब्रो को फिल करने में, क्योंकि आईब्रो को दोनों बराबर रखना पड़ेगा, नहीं तो दोनों दोनों टाइप का हो जाएगा। तो आप लोग बोर मत होइएगा, प्लीज़ लास्ट तक रहिएगा कि मेरा makeup video आप लोगों को कैसा लगता है। थोड़ा अच्छे से उसको ब्लेंडिंग करना पड़ेगा, जितना अच्छे से ब्लेंडिंग करेंगे उतना आई आई makeup देखने में अच्छा लगेगा, आईब्रो, और फिनिशिंग भी उसका उतना अच्छा ही आएगा। देखिए तो मैं बहुत अच्छे से उसको थोड़ा थोड़ा करके लेके उसको अच्छे से शेप दे रही हूँ। फिर मैं इस पुली की मदद से उसको ब्लेंडिंग कर रही हूँ। देखिए बहुत अच्छे से इसको ब्लेंडिंग कर रही हूँ ताकि लास्ट फिनिशिंग बहुत अच्छा है। फिर आप लोग बोलते हैं कौन सा प्रोडक्ट आप यूज़ करते हो, तो मैं Kryolan का सुप्री प्रोडक्ट आज यूज़ करूंगी। मुझे Kryolan का प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगता है। मैं इधर से F S three eight shade का बेस लेके अच्छे से फ्लैट ब्रश की मदद से आईब्रो को शेप दे रही हूँ। वैसे मुझे Kryolan का सुप्री पैलेट बहुत अच्छा लगता है और ये ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है और ये लॉन्ग लास्टिंग भी होता है। तो आप लोग भी Kryolan का सुप्री प्रोडक्ट यूज़ कीजिए, ये इतना अच्छा है ना कि मुझे तो बहुत अच्छा लगता है और उम्मीद है कि आप लोगों को भी ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगेगा। तो मैं अच्छे से आईब्रो को शेप दे रही हूँ, देखिए।
क्योंकि नहीं तो आईब्रो ना दोनों टाइप का हो जाएगा तो दिक्कत होगा। तो इसलिए दोनों आईब्रो को सेम में शेप दे रही हूँ। देखिए, अब सही है ना दोनों आईब्रो? हाँ अब सही है। उसके बाद मैंने एक ब्राउन कलर का शेडो लेके अच्छे से उसके ऊपर लगा ले रही क्योंकि मुझे लग रहा है ना थोड़ा थोड़ा व्हाइट लग रहा है इसीलिए। उसके बाद मैंने स्विस ब्यूटी का कंसीलर यूज कर रही हूँ, मेरा शेड है जीरो सिक्स। आईलैश के ऊपर अच्छे से लगा ले रहे दोनों आईलैश के ऊपर। फिर मैं उसको अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। तो उसके बाद आप लोग बोले थे आपके पास कौन सा आई शेडो पैलेट है, तो मेरे पास मॉर्फाई का एक आई शेडो पैलेट है और एक है प्रीटी पैलेट, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप लोग भी यूज़ कीजिए, आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगेगा आई शेडो पैलेट, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद ना मैंने स्विस ब्यूटी का लूज फिनिशिंग पाउडर से आई makeup को सेट कर दूंगी ताकि मेरा आई makeup और ज़्यादा टाइम लॉन्ग लास्टिंग हो। वैसे स्विस ब्यूटी का प्रोडक्ट भी बहुत अच्छा है, मैं स्विस ब्यूटी का प्रोडक्ट भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। फिर उसके बाद एक ब्रश की मदद से एक लाइट कलर का आई शेडो लेके क्रीज लाइन पे उसको अच्छे से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। आई makeup को जितना अच्छे से आप लोग ब्लेंडिंग करिएगा ना उतना ही अच्छा लगेगा और उतना आई makeup अच्छा लगेगा दिखने में। तो ये बहुत अच्छे से उसको ब्लेंडिंग कर रही हूँ। बहुत अच्छे से ब्लेंडिंग करने के बाद एक और थोड़ा सा लाइट पिंक से थोड़ा सा कम शेड का उंगली से मैं अच्छे से उसको डैप डैप करके लगा रही हूँ। देखिए, फिर ब्रश की मदद से ब्लैक कलर का आई शेडो लेके इनर कॉर्नर पे उसको अच्छे से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। देखिए बहुत अच्छे से इसको ब्लेंडिंग कर रही हूँ, क्योंकि जितना अच्छे से ब्लेंडिंग करेंगे ना उतना आई makeup अच्छा रहेगा और हेयर लाइन ना दिखेगा। तो आप लोग भी थोड़ा सा टाइम लेकर जितना अच्छे से उसको ब्लेंडिंग करेंगे, पूरा मिक्स्ड कर देंगे सबको, तो उतना ही अच्छा लगेगा आई makeup. तो वैसे मैं makeup करने में अच्छा लगता है, बिना makeup का ये भी कमेंट्स में बताइएगा। तो सेम तरीके से इस आई शेडो पे भी मैं सेम वही कलर का आई शेडो लेके अच्छे से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। देखिए बहुत अच्छे से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। फिर मैंने उंगली की मदद से ना थोड़ा सा लाइट कलर को लेके बीच में डैप डैप करके लगा दिए। फिर मैं ब्लैक ब्लैक कलर का आई शेडो लेके इनर कॉर्नर पे अच्छे से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। देखिए कितना अच्छा लग रहा है makeup, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। देखिए तो तीनों को मैं अच्छे से मिक्स्ड कर रही हूँ, पूरा अच्छे से ब्लेंडिंग कर रही हूँ इतना अच्छे से कि ताकि कोई रश लाइन ना दिखे। तो देखिए बहुत अच्छे से ब्लेंडिंग भी हो रहा है। देखिए फिर थोड़ा ब्लैक शेडो लेकर और अच्छे से ब्लेंडिंग कर रही हूँ, तीनों को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। तो ब्लेंडिंग हो गया। फिर मैं ना एक गोल्डन शिमर लेके इनर कॉर्नर पे हाथों का मदद से उसको लगा दे रही हूँ। देखिए अब इतना अच्छा लग रहा है makeup.
हम्म, इतना टाइम अधूरा था। अब देखिए, फिर इसको ब्रश की मदद से उसको अच्छे से ब्लेंड कर दी हूँ। फिर मैं लैक्मे का लाइनर यूज़ कर रही हूँ। मुझे लैक्मे का प्रोडक्ट भी बहुत अच्छा लगता है। लैक्मे वैसे मैं जेल लाइनर यूज़ करती हूँ, लेकिन आज मैं लैक्मे का लाइनर यूज़ कर रही हूँ। आप लोग भी लैक्मे का लाइनर यूज़ कीजिएगा, बहुत अच्छा है नॉर्मल party Mekup के लिए। ये लाइनर पड़ने में पड़ने में भी थोड़ा टाइम लग जाता है लाइनर लगाने में, मुझे तो थोड़ा टाइम लग जाता है ताकि दोनों लाइनर मेरा सेम दिखे, नहीं तो दोनों अलग अलग दिख जाएगा ना तो दिक्कत हो जाएगा। तो देखिए मैं दोनों सेम रहेगा तो इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है। देखिए तो वैसे अब सही लग रहा है दोनों लाइनर, हाँ अब सही है। उसके बाद मैंने ब्लू हेवन का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। तो मस्कारा आप लोगों के पास भी जो मस्कारा है आप लोग यूज़ कर लीजिएगा। तो अच्छे से मस्कारा लगा ली। उसके बाद मैं आईलैश लगा रही हूँ। तो आप लोगों को भी आईलैश पसंद है तो आप लोग आईलैश लगा लीजिएगा। अगर आप लोगों को आईलैश पसंद नहीं है तो आप लोग मत आईलैश लगाइएगा। वैसे मुझे पसंद है तो मैंने लगा ली। उसके बाद आता है प्राइमर। स्विस ब्यूटी का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ मैं। और प्राइमर यूज़ करने से ना ओपन पोर्स होता है कम होता है और makeup लॉन्ग लास्टिंग होता है। तो मेरे फेस पर ज़्यादा डार्क स्पॉट नहीं, इसलिए मैंने ऑरेंज कंसीलर थोड़ा सा यूज़ किए। उसके बाद मैंने F S three eight shade का ही ब्रश को लेके अच्छे से उसको पूरा फेस पर लगा रहे हैं। देखिए इससे ना मेरा फेस इतना कवर हो जाएगा कि मेरे फेस का कोई डार्क स्पॉट पिगमेंटेशन कुछ नहीं दिखेगा। कुछ फाउंडेशन या कंसीलर लगाने की भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ता है मुझे, क्योंकि मुझे ये सुप्री प्रोडक्ट Kryolan का इतना अच्छा लगता है कि क्या बताए। तो आप लोग भी यूज़ कर सकते हैं, प्रोडक्ट बहुत अच्छा है फ्रेंड्स। और देखिए कितना अच्छा लग रहा है, नेचुरल ग्लो आ गया। बहुत अच्छे से फेस को ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से उसको फेस पे बैठा दीजिएगा। तो उसको बहुत अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। जितना अच्छे से ब्लेंड करेंगे ना उतना makeup अच्छा लगेगा, <clears throat> उतना बेस अच्छे से बैठेगा। तो मैंने बहुत अच्छे से इसको ब्लेंडिंग कर रही हूँ। थोड़ा सा ब्लेंडिंग करने में भी टाइम टाइम लग जाएगा, क्योंकि जितना अच्छे से आप ब्लेंडिंग करेंगे उतना दिखने में अच्छा लगेगा। देखिए अच्छे से गला पर भी थोड़ा लगा लीजिएगा, ये तो फेस गोरा दिखेगा, गला काला दिखेगा। फिर मैं क्रीमी कॉन्टोर से नोज कॉन्टोर कर रही हूँ, फेस को भी कॉन्टोर कर ले रही हूँ। और Kryolan का प्रोडक्ट में ना आपको सब टाइप का बेस मिल जाएगा, डार्क से थोड़ा लाइट से, सब शेड का। और इसका कॉन्टोर भी इतना अच्छा है ना, एकदम नेचुरल, एकदम आसानी से कॉन्टोर हो जाता है, एकदम पूरा मक्खन की तरह। देखिए फिर ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से उसको अच्छे से ब्लेंडिंग कर दे रही हूँ। देखिए अच्छे से इसको ब्लेंडिंग कर दिए हैं। उसके बाद मैंने स्विस ब्यूटी का जीरो सिक्स कंसीलर यूज़ कर रहे हैं, मेरा शेड जीरो सिक्स है। तो मेरे वैसे डार्क स्पॉट और पिगमेंटेशन ज़्यादा नहीं है, फिर भी मैं उसको छुपाने के लिए थोड़ा कंसीलर यूज़ कर लिए है। देखिए कितना अच्छा ग्लो आ गया फेस पर अभी से ही। <laughs> तो इसको बहुत अच्छे से ब्लेंडिंग कर रहे हैं। हम्म, देखिए बहुत अच्छे से ब्लेंडिंग हो गया। तो उसके बाद मैंने स्विस ब्यूटी का लूज फिनिशिंग पाउडर लिए ताकि makeup को सेट करने के लिए, ताकि makeup और ज़्यादा टाइम लॉन्ग लास्टिंग हो। तो मैंने पूरा makeup को सेट कर दिया पाउडर से बहुत अच्छे से। देखिए ऐसे ठीक लगाइएगा आप लोग भी। हम्म, गला पर भी थोड़ा लगा लीजिएगा जा जा। फिर उसके बाद मैंने कलर एसेंस का ब्लाशर यूज़ कर रहे हैं, थोड़ा सा हल्का रेड शेड लेके चीक पर लगा रही हूँ मैं बहुत अच्छे से। वैसे मुझे ब्लाशर भी बहुत पसंद है तो ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा लगाना है। फिर अच्छे से ब्लाशर लगा लिए मैंने। देखिए ब्लाशर लगाने के बाद थोड़ा वही कंटूर से नोज कंटूर कर लिए वही पैलेट से। फिर जो शेडो मैंने आंखों के ऊपर लगाए थे ना, उस सेम प्रोसेस पे नीचे में भी थोड़ा लगा ले रहे आईलैश के आंखों के। उसके बाद मैंने ग्लाम 21 का हाईलाइटर यूज़ कर रही हूँ। मुझे हाईलाइटर बहुत अच्छा लगता है। <clears throat> देखिए ये हाईलाइटर का हाईलाइटर तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, आप लोग भी यूज़ कर सकते हैं। ग्लाम 21 का हाईलाइटर बहुत अच्छा है। तो मैं बहुत अच्छे से भर भर के लगा ले रही हूँ क्योंकि मुझे हाईलाइटर बहुत पसंद है। इसमें ना एकदम चमकते हैं हम और ग्लो भी आ जाता है बहुत अच्छा एक। तो देखिए Kryolan का प्रोडक्ट ना ज़्यादा हैवी नहीं है, एकदम नेचुरल ग्लो आता है। देखिए फिर आईब्रो के नीचे भी थोड़ा लगा लिए है, अच्छे से लगा लिए। उसके बाद मैं पर्पल कलर का एक लिपस्टिक लगा रही हूँ लिप केयर का, और मुझे पर्पल कलर का लिपस्टिक भी बहुत पसंद है। कितना अच्छा लिपस्टिक का कलर है। और जब तक लिपस्टिक नहीं लगाऊंगी ना तब तक makeup एकदम अधूरा रह जाता है, तो जान नहीं आता है कोई फेस पर। जब देखिए अब कितना अच्छा लग रहा है लिपस्टिक लगाने के बाद। उसके बाद मैं फिक्सर लगा रही हूँ, सेटिंग स्प्रे, इससे makeup को पूरा सेट कर देता है। फिर थोड़ा सा हाईलाइटर लगा ले रही हूँ क्योंकि थोड़ा सेटिंग स्प्रे लगाने के बाद ना थोड़ा उसको बैठ जाता है इसलिए। फिर मुझे ये इयरिंग पसंद था तो मैंने ये इयरिंग पहन रहे हैं इस साड़ी के साथ। तो देखिए पहन लिए और फाइनली मैं रेडी हो गई हूँ। देखिए तो कैसा लगा गाइस मेरा लास्ट लुक, प्लीज़ कमेंट्स पर बताइएगा। और मेरा makeup भी आप लोगों को कैसा लगता है वो भी प्लीज़ कमेंट्स पर बताइएगा। मुझे ढेर सारा प्यार दीजिए, सपोर्ट कीजिए कि मैं भी आगे बढ़ पाऊँ। और जो जो मेरे चैनल को subscribe नहीं किया हो प्लीज़ मेरे जाके चैनल को subscribe कर दीजिएगा। एंड मेरा लास्ट लुक कैसा लगता है, मैं कैसी लग रही हूँ ये भी कमेंट्स पर बताइएगा।